जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल, अक्सर मुझे ये प्रश्न पूछा जाता है, कि हमें सच्चा प्यार कब मिलेगा, क्या हम जिन से प्यार करते हैं वो सच्चा है या नहीं, क्या सच्चा प्यार कब मिलेगा, कि सुम्रम मिलेगा, और सच्चा प्यार के बारे में, जितन तो आज के यूग में एक यूद के लिए एक यूआओ के लिए और लड़का हो लड़की हो उनके लिए बहुत जादा आज की जरुवत है क्योंकि अब वो रिस्ते जो है सीमित होते जा रहे हैं अब हम बहुत कम रिस्ते रखना चाहते हैं बहुत कम रिस्ते और उन रिस्तों को बहुत ही अच्छे से निभाना चाते आज के यूद की एक नहीं परमपरा शुरू हुई है जो पहले कहीं सारे रिस्ते होते थे बहुत बड़ा परिवा और कुन बे हुआ करते थे वह पहले के मुकाबले भी बहुत कम हो रहा है तो एक अलग ट्रेंड शुरू हो चुका है तो हम आज बात इसी पर करेंगे कि सचा प्यार आपको कब मिलेगा कैसे मिलेगा और क्या क्या चीज़े इसी विशे पर इस वीडियो में हम पूरी बात करेंगे पर उससे पहले मैं आप से छोटा सा निवेदन करना चाहता हूँ कि अभी तक आपने जेनल को सब्सक्राइब प्लीज आप सब्सक्राइब करें दोस्तों और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही आप कमेंट्स में लेखे ओम नमस्षिवाए और अगर आप इस विशे को लेकर परेशान और चिंतियत होते हैं तो सबसे पहली और मुख्य बाद जो अपने आपको समझा ले अपने आपको अच्छे से बता ले कि इस जीवन में हर एक वस्तु इस्तिती वातावरण हर एक चीज का एक वक्त होता है और वो वक्त जैसे ही आता है हमें वो चीजे स्वतही होती जाती है और हम उसमें आगे बढ़ते जाते हैं हम केवल उस script के उपर किरदार निभाने वाले हैं और कि script हमारा इश्वर भगवान लिख कर रखा है और हर एक रक्ती के लिए एक सच्छा प्यार एक सोल में इश्वर ने जरूर बनाया है पर उसमें एक सिर्थ थोड़ी सी technical की बात यह है सही वक्त इश्वर के दारा दिलहरित वक्त पर ही वो हमसे मिलता है और उनका हम मेरे साथ कितने समय रहना है कितने समय तक जीवन यापन करना है क्या है सबी चीजे सेट अप है इसलिए इस विशे को लेकर कभी भी अपने मन में उतावला पन कभी भी घबराट और कभी भी बेचेनी और कभी भी कोई भी नेगेटिव थोट्स ना ने दे क्योंकि सही समय पर आपका सच्चा प्यार आपको जरूर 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 मिल जाएगा और सब कुछ भैतर होगा अब रही बात हम कुछ उपाय कुछ नेमिडी कुछ कर सकते हैं ऐसा नहीं कि यह नहीं कर सकते हैं तो आप इश्वर का जब करते रहें अपने गुरु मंतर का जब करें अपने इश्ट मंतर का जब करें दो वक्त शिवाले जाए मंदिर जाए शिव जी को रोज जल चड़ाएं और जितना हो सके उतना positive attitude रखें और तीसरी बात यह होती है कई बार जो लोगों की शादी नहीं होती है आप चीजों को बहुत be practical देखें दुनिया की तुलना में किसी भी रिष्टे को ना तो लें आप अपने हिसाब से चीजों को देखें अपने हिसाब से मतलब है जो पिल्कुल साधरन चीजें जो और आप अच्छी से समझते हैं अच्छा लगों लाइक करें शेयर करें नमशी हों